आपके सामने लेकर आया हूँ एक और सची खबर मेरे खुद पर आप वित्ती हुई खबर जैसा कि आप सब दोस्तों को पता है कि मेरे दुबारा शिरी करनपुल शराप ठेकेदारों के खिलाफ रात को आठ बजे के बाद अवैद विक्री पर कई वीडियो डाली जा चुकी हैं जिस कारण मुझे ठेकेदारों से दमकी भी मिली थी लेकिन मुझे यह बताते हुए बहुत ही शर्म आ रही है कि एक दो बड़े अख़वार समाचार पत्तर दवारा आप यह दूरी खबर लगाकर मुझे बदनाम किया जा रहा है पता नहीं मुझे ऐसा लगता है कि शराब ठेकेदारों की उन समाचार पत्तरों के साथ किसी तरह की कोई साथ घांट है तो करके उन समाचार पत्रों दुआरा सिरफ उनके पक्ष में खबर लगाई जा रही है अधियो दूरी खबर लगाई जा रही है पूरी खबर नहीं लगाई जा रही मेरे दुआरा 26 दिसंबर को ही स्पी अनंद शर्मा जी से मुलाकत की गई थी और मैंने अपनी परिवाद स्पी अनंद शर्मा जी को 26 दिसंबर को दे दी थी और जब मैं स्पी अनंद शर्मा जी से मिला तो मैंने उनको सारी बात बताई कि मेरे दुआरा किस तरह से श्री करणपूर ठेकों के खिलाफ आठ बजे के बाद जो अवैद विक्री होती है उसको यूटूब चैनल फेस्बूक इस्टाग्राम मेरे चैनल पर लाइब वीडियो बनाकर डाला जा रहा है जिससे श्राफ ठेकेदार दौरा मेरे घर पर आ हैंड टो HUHंड टभी एक्षन लेते हुए मेरी परिवाद की जांच अतिरिक्ट पुलिस अधिक्षक रहसनेगर बनवारीलाल मीना जी को दी गई 29 दिसंबर को मुझे रैसनेगर बुलाया गया और मैं रैसनेगर जाकर बनवारी लाल मीना जी से मिला और मैंने अपने सारे ब्यान दिये कि किस तरह से मेरे दवारा याई वीडियो बनाई जा रही है और किस तरह से मेरे को धंकी मिली थी और मैंने अपने नियाई के लिए गुहार SP साब से क्यों लगाई फिर श्री करनपूर ठाने में बेज़ दी गई जिसकी जाँ चब ASI गाजाराम खोट जी यह जो दवारा की जा रही है और जैसे ही कल बुद्वार को मेरी यानि जो F.I.R की जो मेरी जो परिवाद की जो कोपी है वो परसो मंगलवार को शिरी करनपूर ठाने में आई जिसका ठेकेदारों को पता चल गया कि मेरे जवारा यह परिवाद लगाई गी है तो कल बुद्वार को ठेकेदार कपिल चुग को जैसे ही इस बात का पता लगा तो उसने अपनी तरफ से एक और परिवाद दे दी कि अमित दबंदवारा मेरे से पैसों की डिमांड की गई मुझे ब्लैक मिल किया गया और मेरे ठेके से फ्री शराब लेने के लिए आता है और जैसा कि उन ठेकेदारों को भी पता है कि पिछले डेट साल से मैं उनके ठेके के उपर नहीं चड़ा क्योंकि मैं एक साल से गंगानगर रह रहा हूँ पिछली 11 जनवरी से मैं शरी गंगानगर स्ट हो गया था और अब एक महिने पहले ही मैं वापिस करणपूर आया हूँ उससे पहले मैं शरी गंगानगर रहता था इसके अलावा मेरे सब फ्रेंड सरकल मेरे रिस्दारों सब को पता है कि मैं शराब का सेवन बहुत कम करता हूँ वो भी अगर कोई साल 6 महिने में मेरे किसी दोस्त का कोई जरम दिन आ गया या शादी आ गी तब ही मैं इस चीज का सेवन करता हूँ नहीं तो नहीं करता और रही बात मेरे पैसे की डिमांड की तो मैंने बैप पॉलिस प्रिशाशन से यही करता हूँ कि अगर मैंने इस तरह कोई अपराद किया है तो उसकी मुझे सजा दी जाए और मैं समचार पत्रों से एक विंती कर पर न चाहूंगा कि अगर वो कोई खबर लगाना चाहते हैं तो सची खबर लगाए ऐसे फर्ज़ीख खबरे मत लगाएं आदियुदूरी खबरें मत लगाएं क्योंकि आदियुदूरी खबरों से प्रेंकि मेरा कुछ नहीं जाता उनी का ही इच्परी सिप्त खराब होता करना चाओंगा कि मेरी खबर उन्होंने अपने इस समचार पत्र में लगाई जिससे जिन लोगों को मेरे इस विवाद का पता नहीं था उनको योग पता चल गया है कि इस तरह करके करनपूर ने कोई पत्रकार और ठेकेदारों के भीच में कोई विवाद चल रहा है मैं सब न समाचार पत्रों से विंति करूंगा कि वो इस तरह की खबरों को लगाते रहें चाए मेरे खिलाफ ही लगाते रहें जिस से दुनिया में जहाँ-जाब उनके समाचार पत्तर जातें हैं उन सब को पता चलता रहे कि क्या कुछ हो रहा है और इसी तरह फ्रंट पेज पर लगाएं मैं आपसे आज जोड़ कर विंती करता हूँ जल्द मिलता हूँ आपसे एक और सची ख़बर के साथ आपका अपना अमित लक्ती दवन जाए हिंज जाए भारत मेरे द्वारा बहुत जल्द एक बड़े समाचार पत्तर के खिलाफ सबुतों के साथ एक वीडियो पर सारित किया जाएगा जिसमें उस समाचार पत्तर में करमचारियों से कुत्तों की तरह काम करवाया जाता है और बाद में उनको निकाल दिया जाता है और फिर full and final settlement नहीं किया जाता recovery का नाम लेके उनके settlement को रोक दिया जाता है मैं आपके सामने जल्दी ही इसका परदाफास करूँगा क्योंकि मेरे पास सारे सबूत हैं और मैं जल्दी ही आपके सामने इसको पेश भी करूँगा आप देखते रहें सची गटनाओं पर अधारित वियल हैटलाइन न्यूज चैनल और अगामी न्यूज में हमारे साथ देखें एक और नई सची गटना हमारे फेस्बुक इस्टाग्राम पेज को फॉलो करें और यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्लिक करें आपका अपना अमित लक्की धवन जै हिंज जै भारत